अंदर हम कक्षा 10 NS परीक्षा 2021 के model paper solution part 4 के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड हमने देख चुके थे, तो आज हम देख रहे हैं पार्ट 4। तो देखिए आप, अगर आपने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड पार्ट नहीं देखे तो कमेंट में आपको प्लेलिस्ट की लिंक दी हुई है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट आपके जो सब्जेक्ट दिया हुआ है देखिए आप, तो नेक्स्ट आपके सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान, तो इनके पूरे सॉल्यूशन हम देखेंगे। तो देखिए आप, पहला सवाल है, मिताली एक मानचित्र में अपने शहर होशंगाबाद को खोजना चाहती है, इसके लिए उसे उस स्थान के संबंध में क्या जानना चाहिए? तो उसे क्या जानना चाहिए कि वो अपने स्थान को खोज ले? तो उसको अक्षांशीय और देशांतर जानना चाहिए। जब वो अक्षांशीय रेखाएं और देशांतर रेखाएं जान लेगी तो वहाँ से वो पहचान सकती है अपने देश को, अपने शहर को, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, किस प्रकार के वनों में शुष्क ग्रीष्म ऋतु के समय लगभग 6 से 8 सप्ताह तक वृक्ष अपने पत्ते गिरा देते हैं? तो वृक्ष अपने पत्ते 6 से 8 सप्ताह में गिरा देते हैं, तो वो किस में गिराते हैं, कौन से वन में गिराते हैं, तो ये आपको बताना है। तो देखिए आप, इसमें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में, ठीक है ना, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में ये अपने पत्ते गिरा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, जून के मध्य में पश्चिमी घाट के साथ साथ होने वाली वर्षा का मुख्य कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण क्या है? तो आप सबको पता होगा स्थानीय पवनें, ठीक है ना, पश्चिमी घाट से चलने वाली जो स्थानीय पवनें होती है तो वही इसका कारण थी। तो ये देखिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, सूती वस्त्र, रबड़, खाद, तेल, कागज किस प्रकार के उद्योग के उदाहरण हैं? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप सबको पता है कौन से उद्योग के उदाहरण है, कृषि आधारित। तो कौन किस पर आधारित है? कृषि आधारित उद्योग है ये सब। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, मानचित्र पर दर्शाई गई नदी आर को पहचानिए। तो ये जो आपको नदी दी हुई है तो इस नदी को आपको पहचानना है। तो देखिए कौन सी नदी है, तो ये आप सबको पता है कौन सी नदी है ये, तो ये है महानदी। इस नदी का नाम क्या है? महानदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, दिए गए मानचित्र का अवलोकन करें और जून के सितंबर के मध्य 20 सेमी से कम वर्षा वाली छायांकित क्षेत्र को पहचानना है आपको और बताना है वो कौन सा क्षेत्र है। तो ये आपको जो क्षेत्र दिया हुआ है ना, इधर क्या होती है, 20 सेमी से कम की आपकी वर्षा होती है। तो देखिए आप ये कौन सा भाग है, तो ये आपके भाग हो जाएगा अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारे, ठीक है ना, जो आपकी अरावली पहाड़ी है यहाँ पे, तो इसका जो पश्चिमी किनारा है ये वाला, तो यही आपके इसमें आता है जो 20 सेमी से कम वर्षा होती है। नेक्स्ट प्रश्न आप देखिए, लोह क्षेत्र अयस्क मुख्यतः निम्न में से कहाँ पाया जाता है? तो किस में पाया जाता है, तो ये आपको बताना है। तो इसमें आ जाएगा इंडो गंगा के किनारे। कहाँ पर पाया जाता है? इंडो गंगा के किनारे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण है अति सिंचाई। क्या है? अति सिंचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्षा ऋतु में उगाई जाने वाली फसलों को कहते हैं। तो वर्षा ऋतु में उगाई जाने वाली फसलों को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं रबी की फसल। तो रबी की फसल जो होती है वो वर्षा ऋतु में उगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उस प्रदेश को पहचाने जहाँ पर भूमि संरक्षण के लिए सीढ़ी नुमा कृषि की जाती है, यानी सीढ़ी के आकार में कृषि की जाती है, तो वो कहाँ पर की जाएगी? तो आप सबको पता है सीढ़ी कैसे बन पाएगी, तो जहाँ पहाड़ है वहीं बनेगी, तो पहाड़ियाँ इलाकों में ये की जाती है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, निम्नलिखित में से कौन से राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश शीत ऋतु में पश्चिम विक्षोभ के कारण वर्षा प्राप्त करता है? तो पश्चिमी विक्षोभ से आने वाली जो वर्षा होती है तो वो कहाँ पे आती है सबसे ज़्यादा, तो कौन वर्षा उस दर की प्राप्त करता है उस कारण से? तो देखिए आप, इसके अंदर आपके हो जाएगा गुजरात और राजस्थान। जो भारत का पश्चिमी साइड है ना, वही पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फलीदार फसलों का उदाहरण है। तो फलीदार फसल के उदाहरण आपको बताना है, तो वो कौन सा है इनमें से? तो दालें होती है फलीदार फसलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केरल और कर्नाटक में पूर्व मानसून वर्षण को किस नाम से जाना जाता है? तो केरल और कर्नाटक में पूर्व मानसून वर्षण को किस नाम से जाना जाता है? तो आप सबको पता होगा आम्र वर्षा। किस नाम से जाना जाता है? आम्र वर्षा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शौर्य भारत के समुद्र तल से 1461 मीटर की ऊंचाई पर स्थित एक स्थान पर रहता है, उस स्थान को पहचाने जहां पर वो रहता है। तो इसमें बताया कि जो समुद्र तल है उससे कितने फीट ऊपर है, ये कितने मीटर ऊपर है? 1461 मीटर, ठीक है ना, मीटर ये आपके ऊपर है, तो 1461 मीटर ये आपके ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, तो ये आपको बताना है, तो यहाँ पे आ जाएगा लुधियाना। कहाँ पे रहता है वो? लुधियाना में वो रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, जो ये आपके सामाजिक विज्ञान का अंतिम प्रश्न है, उपजाऊ मृदा और प्रचुर वर्षण वाले मैदानी भागों में जनसंख्या घनत्व की संभावना कैसी होती है? तो इन जो क्षेत्र है जहाँ पे क्या उपजाऊ मृदा हो और प्रचुर वर्षण हो, यानी मृदा भी उपजाऊ है तो वहाँ पे खेती की जा सकती है और वर्षण भी अच्छा है, पानी मतलब बरसात भी आ रही है, तो वहाँ पे कैसे होती है जनसंख्या घनत्व? तो जनसंख्या घनत्व वहाँ पे होता है उच्च, ठीक है ना। घनत्व में मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसमें घनत्व को अच्छे से समझा रखा है, तो वो आप देख सकते हो, ठीक है ना। घनत्व वितरण इन दोनों को मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है, तो वो वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी, तो वहाँ पे आप ढूंढ लेना। और ये ऊंच होता है इसका जनसंख्या घनत्व जो 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा होता है, ठीक है ना, 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होता है। नेक्स्ट आपके विज्ञान दिया हुआ है जो हम पार्ट 5 में कवर करेंगे, तो जल्दी आपके पार्ट 5 की वीडियो आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.